नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। अक्षय तृतीया पर सोना खरीदना चाहते हैं तो साल 2023 में 22 अप्रैल दिन शनिवार को सुबह आठ बजकर के चार मिनट से लेकर के अगले दिन 23 अप्रैल रविवार की सुबह आठ बजे तक आप जो सोने खरीदने की खरीदारी कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो के आखिरी में बताऊंगा कि अक्षय तृतीया दिन सोना क्यों खरीदना चाहिए, अगर अक्षय तृतीया दिन सोना खरीदे तो हमारे जीवन में क्या परिवर्तन आता है और अधिकतर लोग अक्षय तृतीया के दिन सोना क्यों खरीदते हैं, सारे जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया का बड़ा महत्व है। यह एक ऐसा दिन है जहां आपको कोई भी शुभ काम करने के लिए मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया का हम सब उत्सव मनाते हैं। दोस्तों, इस साल अक्षय तृतीया का पर्व 22 अप्रैल को बड़ी धूमधाम से लोग मनाएंगे। दोस्तों, आइए जानते हैं इन पांच बड़े कारणों को जिसके बारे में अक्षय तृतीया को लोग इतना ज्यादा मानते हैं। दोस्तों, अक्षय तृतीया दिन हमें दान क्यों देना चाहिए, अक्षय तृतीया दिन हमें लोगों को बुला करके दान क्यों देना चाहिए, अक्षय तृतीया दिन हमें शुभ कर्म क्यों करना चाहिए, सारे जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा, सारे जानकारी बताऊंगा। तो दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक है, इस वीडियो से आपको काफी लाभ मिलेंगे। वीडियो को जरा सा भी मिस मत करना। दोस्तों, अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होते, क्या पता इस जानकारी से आपका भला हो जाए। तो इस वीडियो को आप अपने फायदे के लिए पूरा जरूर देखिए। अगर हमारे वीडियो में बताएंगे जानकारी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बाजू में बने बेल का आइकन प्रेस, प्रेस कर लेना। और अक्षय तृतीया दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। अक्षय तृतीया दिन आप माने या ना माने, माता लक्ष्मी धन देने के लिए प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। अब ऐसा नहीं, माता लक्ष्मी के अष्ट स्वरूप कहे गए हैं। आपको जो भी चीज चाहिए, जो भी कामना, सभी कामना को पूर्ण करते माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। तो दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी लिखना ना भूलना। ये दोस्तों आप लिखना कि माता लक्ष्मी आपका स्वागत है। तो आइए हम अक्षय तृतीया के महत्व को जान लेते हैं कि अक्षय तृतीया इतना ज्यादा हमारे हिंदू धर्म में क्यों ये महत्व रखता है। तो दोस्तों, अक्षय तृतीया पर श्री हरि विष्णु जी के अवतार भगवान परशुराम का जन्म हुआ था। दोस्तों, उन्होंने ऋषि जन्म जमदग्नि और रेणुका के घर जन्म लेकर के धरती को धन्य किया। भगवान परशुराम आज भी अमर हैं, अजर हैं और इसकी हम सब पूजा भी करते हैं। इसलिए इस दिन को हम जो है परशुराम जी के जन्म उत्सव के तौर पर भी हम मनाते हैं। दोस्तों, अक्षय तृतीया पर ही मां गंगा स्वर्ग से पृथ्वी पर आई थी।
राजा भगीरथ ने हज़ारों वर्षों तक कठोर तप किया और अपने पूर्वजों के उद्धार के लिए शिव कृपा से गंगा को पृथ्वी पर लाए थे। और दोस्तों, इस दिन पवित्र और निर्मल गंगा में डुबकी लगाने से मनुष्य के पाप नष्ट हो जाते हैं और मृत्यु के बाद लोगों को परम धाम की प्राप्ति होती है। अगर आप जो है गंगा में स्नान नहीं कर पाते तो नहाने के पानी में गंगा की कुछ बूंद डाल करके आप स्नान कर सकते हैं। आपको गंगा जल में स्नान करने के बराबर ही पुण्य की प्राप्ति होगा। और प्रत्येक मनुष्य को इस दिन गंगा जल में स्नान ज़रूर करना चाहिए, इससे मन निर्मल होता है, तन निर्मल होता है। दोस्तों, हिंदू धर्म के अनुसार रसोई में निवास करने वाली माता अन्नपूर्णा का जन्म भी इसी दिन हुआ था। इसलिए दोस्तों, इस दिन भंडारा कर गरीबों को खाना ज़रूर खिलाना चाहिए। इस दिन जो भी माता अन्नपूर्णा का पूजन करते हैं, भंडारा लोगों को लेकर आते हैं, उसके घर में कभी भी धन्य धान की कमी नहीं होती। इतना ही नहीं दोस्तों, आपको यहाँ सुख मिलेंगे मिलेंगे। मृत्यु के बाद जो आप भंडारा कराएँगे दोस्तों, वह आपके लिए अच्छा तरह जाएँगे। अच्छा का मतलब होता है न समाप्त होने वाला। वह निरंतर आपको मृत्यु के बाद भी प्राप्त होगा, जीते जी आपको सुख मिलेगा मिलेगा। दोस्तों, ये लौकिक और परलौकिक, ये दोनों प्रकार के आप सुख प्रदान करेंगे। <clears throat> ये प्रदान करेंगे। अक्षय तृतीय के दिन भगवान विष्णु के अंश अवतार महर्षि वेदव्यास ने महाभारत को लिखना शुरू किया था। महाभारत को आप सब जानते होंगे, पंचम वेद की संज्ञा दी गई है। भगवत गीता भी इसी महाभारत में समाहित है। इसलिए इस दिन गीता के 18वें अध्याय का पाठ करना चाहिए। अगर 18वें अध्याय का पाठ किया जाए तो हमारे पितरों की आत्मा को मोक्ष मिलती है और इसी के साथ दोस्तों आपको पुण्य की प्राप्ति होती है। और आप एक सात्विक सज्जन व्यक्ति हमेशा बने रहेंगे, धर्म भ्रष्ट आप कभी नहीं होंगे। अक्षय तृतीय के एक और खास महत्व बता रहा हूं दोस्तों कि अक्षय तृतीय के शुभ दिन पर ही पांडव के सबसे बड़े भाई युधिष्ठिर जी को अक्षय पात्र की प्राप्ति हुई थी। और इस अक्षय पात्र की खासियत ये थी कि इसमें कभी भी अन्न खत्म नहीं होता था। इसलिए दोस्तों इस दिन से ही किसान रबी की फ़सल के बाद खाली पड़े खेत को जोतना शुरू करते हैं, खुदाई करते हैं। चलिए अक्षय तृतीय की एक कथा बता रहा हूं, इस कथा को सुनने मात्र से व्यक्ति की गरीबी मिटती है, कंगाली मिटती है। तो कमेंट बॉक्स में अभी तक माता लक्ष्मी की जयकारा नहीं लगाए तो माता लक्ष्मी की जयकारा लगा दीजिए, जय माता लक्ष्मी लिख दीजिए। हमारे धार्मिक ग्रंथों में अक्षय तृतीय के संबंध में कई कथाएँ प्रसिद्ध हैं। दोस्तों भविष्य पुराण के अनुसार साकल नामक स्थान पर एक धर्म नाम का धर्मात्मा बनिया रहता था। धर्मपरायण, सत्यवादी, दयालु ये बनिया बड़ा निर्धन था, जिस कारण वह सदा परेशान एवं चिंतित रहता था। परंतु दोस्तों जो बनिया है अक्षय तृतीय को गंगा के तट पर जाकर के पितरों का विधिवत तर्पण करता था तथा घर आकर के अपने सामर्थ्य अनुसार अन्न, सत्तू, चावल, चीनी आदि का पात्र भर करके वस्त्र हैं ये दक्षिणा जाकर के ब्राह्मणों को सच्चे मन से संकल्प लेकर के देता था।
जीवन में उसकी परेशानी तो समाप्त नहीं हुई, परंतु कुछ समय बाद उसका देहांत हुआ। दोस्तों, उसका अगला जन्म हुआ तो दोस्तों अगला जन्म में कुशावती नगरी के साधक संपन्न क्षत्रिय परिवार में हुआ। अक्षय तृतीया पर किए गए शुभ कर्मों के प्रभाव से वह बड़ा रूपवान, धर्मपरायण एवं परोपकारी राजा बना। उसके अपने राज्य काल में जो ये राजा बने, उसने अपने राज्य काल में ब्राह्मणों को अन्न, भूमि, गाय, स्वर्ण का दान दिया। उसे अपने पूर्व जन्म में किए गए सत्कर्मों का फल अच्छे फल के रूप में मिला। दोस्तों, जो लोग अक्षय तृतीया पर शुभ कर्म करते हैं उनके पुण्य का कभी भी क्षय नहीं होता। अगर आप अक्षय तृतीया के दिन किसी को एक रुपए दान देते हैं दोस्तों, जा करके वह एक रुपए करोड़ों रुपए बन जाते हैं, अच्छे हो जाते हैं। आप अपने सामर्थ्य अनुसार इस दिन दान जरूर करें। चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं दान का महत्व। वीडियो को छोड़ करके नहीं जाना, अब आपको समझ में आएंगे कि हमें दान क्यों देना चाहिए। बार बार पंडित लोग हैं, कथावाचक लोग हैं, दान को इतना ज्यादा देने के लिए जोर क्यों करते हैं? तो आइए जानते हैं दान के महत्व को। दोस्तों, हर मनुष्य को अपनी श्रद्धा के अनुसार कुछ न कुछ दान अवश्य करना चाहिए। शास्त्रों में भी दान को लेकर के कई महत्व बताए हैं। दान उसी को भी देना चाहिए जिसे उसकी आवश्यकता हो। धन्य धन से संपन्न मनुष्य या दुराचारी मनुष्य को दिया गया दान व्यर्थ माना जाता है। इसलिए दोस्तों, दान देने से पहले हमें सोच लेना चाहिए कि किसे दान देना चाहिए और किस चीज को दान करने से क्या फल मिलता है। जरूरतमंद व्यक्ति को दान देने से मनुष्य की सभी मनोकामना पूर्ण होती है। कई बार ग्रहों के दोषों का निवारण भी दान दे करके आप किसी ज्योतिष के पास जाते हैं तो ये सलाह देते हैं कि आप जो फलाना फलाना चीज का दान दीजिए। जैसे शनि का पीड़ा है, आप जाते हैं तो काले तिल का दान दीजिए, काले उड़द का दान दीजिए, या फिर लोहे के जो खील है उनका दान दीजिए। तो इस प्रकार के दान बोले जाते हैं। दान से दोस्तों हमारे ग्रहों के कुमंडल, हमारे ग्रहों के जो दुष्प्रभाव हमें जीवन में काफी तंग करते हैं, वो भी समाप्त होते हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि किस चीज की दान करने से क्या फल मिलता है, मैं वीडियो के बीच में ही बताऊंगा। दोस्तों, दान देने और लेने वाला का दिशा भी जानना जरूरी है। शास्त्रों के अनुसार दान देते समय दान देने वाले मनुष्य का मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए और दान लेने वाला का मुंह उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए, तब वो ज्यादा फलकारी होता है। आइए जानते हैं दान के बारे में, कौन सी दान देने से क्या फल मिलता है। तो दोस्तों, वस्त्र दान देने से, वस्त्र प्राप्ति के लिए वस्त्रों का दान किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, गुण, धन, धन की प्राप्ति के लिए देखिए, ध्यान से सुनिए, <clears throat> धन्य धन की प्राप्ति करने के लिए गुण का दान करना चाहिए। अच्छे रूप और सौंदर्य की प्राप्ति करने के लिए चांदी का दान देना चाहिए। और दीपों का अगर कोई भी व्यक्ति दान देते हैं तो नेत्र संबंधी रोग समाप्त होते हैं। अगर जरूरतमंद व्यक्ति को औषधि का दान देते हैं तो सुख की प्राप्ति होती है।
गाय को घास दान देने से पापों से मुक्ति मिलती है। तिल दान देने से संतान की प्राप्ति होती है। लोहा दान करने से रोगों का नाश होता है। सोना का दान करने से लंबी उम्र मिलती है। भूमि का दान करने से उत्तम घर की प्राप्ति होती है। गाय का दान करने से सूर्यलोक की प्राप्ति होती है। घी का दान करने से घर में धन्य धन हमेशा बना रहता है। ध्यान से सुनिए तो अक्षय तृतीया के दिन घी का दान जरूर देना। आप कभी फिर कभी भी आपके आने वाले पीढ़ी भी कभी भी निर्धन नहीं होंगे, इसलिए घी का दान जरूर देना चाहिए और योग्य व्यक्ति को देना चाहिए। कपास का दान देने से सुख शांति की प्राप्ति होती है। नमक दान करने से कभी अन्न की कमी नहीं होती। सप्त धान्य अर्थात सात प्रकार के धान, सात तरह के जो अनाज कहे गए हैं, धान कहे गए, इसके दान करने से धन संपत्ति मिलती है। बैल का दान करने पर संपत्ति की प्राप्ति होती है। वाहन का दान करने से अच्छी पत्नी की प्राप्ति होती है। अगर जो भी व्यक्ति तिल, लोहा, स्वर्ण, कपास, नमक, सप्तधान्य, भूमि, गाय किसी भी शुभ प्रसंग या फिर किसी भी त्योहार में या फिर जैसे कि अक्षय तृतीया पर अगर इनका दान करते हैं तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। ये सब आपके लिए अच्छा हो जाएंगे। ये आपको इतना ज्यादा जीवन में तरक्की देंगे जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। दोस्तों, भूमि, तिल, स्वर्ण, घी, वस्त्र, धान्य, गुण, चांदी, नमक, ये जो दान कहे गए हैं दस महादान हुए। दोस्तों, इसे दस महादान की श्रेणी में रखा जाता है जो कि पितरों के निमित्त हेतु दिए जाते हैं। दोस्तों, अगर इस दिन जो भी दान देते हैं वह अक्षत हो जाते हैं। दान को हम एक प्रकार के एटीएम मशीन बोल सकते हैं। जिस प्रकार आप अपने खाते में पैसा को जमा करते हैं, खाते में आप जो जमा करते हैं दोस्तों, आप एफडी कराते हैं, फिक्स डिपॉजिट कराते हैं, तो उसमें कुछ परसेंट आपको ब्याज मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप किसी को दान देते हैं तो ये आपके वह खाता बन जाते हैं जो कि दोस्तों दिए गए आपके दान, मान के चलिए आपको किसी अक्षय तृतीया दिन किसी को आपने एक रुपया दान दिया तो करोड़ों रुपए में जाकर के आपको प्राप्त होता है, अच्छा हो जाता है, न समाप्त होने वाला हो जाता है। और दान देने का एक नियम भी है। ऐसा माना जाता है जो व्यक्ति जो आंवले के वृक्ष हैं, आंवले के वृक्ष के नीचे अगर दान देते हैं तो इसे भगवान विष्णु जी उनके साखी बनते हैं। साखी बनने का मतलब है दोस्तों, आंवले वृक्ष के नीचे में अगर किसी को दान देते हैं तो उस दान की प्रमाण स्वयं भगवान साक्षात नारायण रखते हैं। और एक बात मैं सभी लोगों को बता दूं, धन देने का अधिकार माता लक्ष्मी को है, लेकिन किसके किस्मत में कितना धन देना है ये निर्णय भगवान विष्णु जी करते हैं। जो व्यक्ति अगर भगवान विष्णु जी के सच्चे मन से भक्ति कर लें तो वैसे व्यक्ति फिर कभी निर्धन नहीं होते। दूसरे वृक्ष बता रहा हूं दोस्तों, दूसरे वृक्ष के श्रेणी में आते हैं जैसे कि बेल के वृक्ष। बेल के वृक्ष के नीचे में अगर आप किसी ब्राह्मण को, गरीब व्यक्ति को या फिर असहाय व्यक्ति को दान देते हैं तो दोस्तों वह दान अच्छे हो जाते हैं बिल्कुल ही दोस्तों। और जो ये बेल के वृक्ष हैं, इसे माता पार्वती के स्वरूप कहे गए हैं। कई ग्रंथों में स्पष्ट लिखे हैं कि जो बेल के वृक्ष हैं ये माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। और कई ग्रंथों में ये जानकारी मिलते हैं कि एक श्राप के कारण माता लक्ष्मी को बेल के वृक्ष बनना पड़ा। तो दोस्तों बेल वृक्ष के नीचे में अगर आप किसी को दान देते हैं इनके छत्र छाया में रह करके, तो वह आपके लिए अक्षय हो जाते हैं। अक्षय तृतीया के दिन आप अपने सामर्थ्य अनुसार कुछ ना कुछ दान जरूर करें, लेकिन दान देते हैं तो उसमें एक तुलसी के पत्र जरूर रख लेना। दोस्तों तुलसी के पत्र को ऐसा माना जाता है ये लक्ष्मी प्रिय हैं, ये भगवान विष्णु जी के प्रिय हैं, और तुलसी के पत्ते रख करके किसी को दान देते हैं तो दोस्तों वह दान अक्षय हो जाते हैं और इसके प्रमाण स्वयं तुलसी मैया होती हैं। तो इसलिए दान देते हैं, किसी को भी दान दीजिए अक्षय तृतीया दिन एक तुलसी के पत्ते आप जरूर दीजिए साथ में। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आप भी इस अक्षय तृतीया पर जरूरतमंद लोगों को दान करेंगे। हो सके तो, क्योंकि इसी इसी समय से गर्मी का प्रभाव ज्यादा बढ़ जाते हैं, तो एक काम जरूर करना, आप जो है घड़े का दान कर दीजिए। घड़े का दान का मतलब है दोस्तों जहां पे लोगों को पानी की समस्या आ रही है, पानी पीने में दिक्कत आ रही है, जहां पे लोगों को पानी की दिक्कत आती वहां पे आप जो घड़े दान दे दीजिए। एक, एक व्यक्ति को बैठा दीजिए पानी पिलाने के लिए, फिर घड़े में आप हमेशा पानी भर करके वहां पे जो है थोड़ा सा व्यवस्था करना शुरू कर दीजिए गर्मी के समय में। तो दो, दोस्तों देखना हमारे हिंदू धर्म में जो व्यक्ति भूखे को भोजन, प्यासे को पानी पिलाते हैं दोस्तों, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन को कृतार्थ करते करते हैं, अपने मरे हुए पूर्वज के भी जीवन को उद्धार कर जाते हैं, अपने आने वाले पीढ़ी को भी उद्धार कर जाते हैं। ऐसे व्यक्ति पे हमेशा माता लक्ष्मी मेहरबान होती, भगवान नारायण मेहरबान होते हैं। तो दोस्तों आप जो है अपने सामर्थ्य अनुसार दान दीजिए, लोगों की भला कीजिए, कुछ न कुछ शुभ कर्म जो है अच्छा तृतीय दिन से शुरू जरूर करिए। तो आशा करता हूं कि मैं जो जानकारी अपने वीडियो के माध्यम से बताया हूं, ये जानकारी अभी के जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। और हाँ, ये हमारे जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और समाज कल्याण के लिए, जनहित एवं जन कल्याण के लिए इस वीडियो को आगे शेयर करना न भूलना। आपके एक शेयर दोस्तों किसी के लिए अमृत जैसा हो सकता है, किसी के भाग्य उदय कर सकता है। तो आज की जानकारी बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।